आज के इस एपिसोड के अंदर हम बात करने वाले हैं कि Android 12 का जो कंट्रोल पैनल है हम लोग किसी भी कंपनी के एंड्रॉयड फ़ोन में कैसे सेट कर पाएंगे। चाहे आपका एंड्रॉयड वर्जन 10 पर आपका फ़ोन हो या फिर 9, 7, 8 कोई भी वर्जन पर अगर आपका एंड्रॉयड फ़ोन है तो उसमें हम लोग Android 12 का कंट्रोल पैनल कैसे सेट कर पाएंगे। इसके लिए वीडियो को अंत तक देखते रहना। चैनल पर अगर नए आए हो तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए, अगर आप चाहते हैं कि Android 12 का कंट्रोल पैनल किसी भी कंपनी के एंड्रॉयड फ़ोन में सेट करना है तो उसके लिए दो मेथड है। पहला जो मेथड है, अगर आपका रेडमी या फिर पोको का फ़ोन है तो उसके लिए आपको कोई भी एक्स्ट्रा एप्लीकेशन डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आपका रियलमी, ओप्पो या फिर वीवो या फिर इन्फिनिक्स कंपनी का फ़ोन है तो उसके लिए आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। तो चलिए, अगर आपके पास रेडमी या फिर पोको का फ़ोन है तो उसमें हम लोग Android 12 का कंट्रोल पैनल कैसे सेट करेंगे, तो उसके लिए आपको क्या करना है, सिंपली आपको जाना है थेम्स स्टोर में, ठीक है। जो थेम्स स्टोर होता है उसमें जाना है। जैसा कि रेडमी या फिर पोको का फ़ोन है तो उनमें जो थेम्स स्टोर है उनमें जाना होता है। उनमें जाने के बाद आपको एक थेम्स सर्च करना होगा, ठीक है। मैं पहले से ही थेम्स को डाउनलोड कर चुका हूँ। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। उस थेम्स का नाम है Android 12 P point A, ठीक है। यही एप्लीकेशन, यही थेम्स है। इसी थेम्स को आपको डाउनलोड कर लेना है और अप्लाई करना है, ठीक है। अब जैसे ही अप्लाई करेंगे तो आपके फ़ोन में थेम्स जैसे ही अप्लाई होगी तो आपके फ़ोन में Android 12 का लुक देखने को मिलेगा। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ कि मेरे फ़ोन में यह थीम जो है अप्लाई हो चुकी है और बहुत ही आसान तरीके से आप काम भी करेगी। जैसे कि अभी आप देख रहे हैं कि मैं स्वीप अप करूँगा तो आप देख रहे हैं कि Android 12 का कंट्रोल पैनल के जैसा लग रहा है और काफ़ी अच्छी डिज़ाइन किया गया है। अगर बात की जाए विजिट या फिर कहें तो ऐप्स आइकन, तो सारे Android 12 के जैसा देखने में लगता है, ठीक है। अगर आपको यह नहीं पसंद आता है तो चलिए मैं आपको एप्लीकेशन वाला मेथड बता देता हूँ। और जो दूसरा मेथड है एप्लीकेशन मेथड ही है। दूसरा जो मेथड है उसके लिए आपको करना क्या होगा, सिंपली तरीके से आप अपने फ़ोन के गूगल प्ले स्टोर में जाइए। गूगल प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको सर्च करना है, ठीक है, Android 12। Android 12 जैसे ही सर्च कीजिएगा तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि control center Android 12 style इस तरीके से एप्लीकेशन का नाम है। और इस एप्लीकेशन का नाम भी डालकर आप गूगल प्ले स्टोर पर सर्च कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर देने के बाद आपको सिंपली इसे ओपन करना है। मैं पहले से ही डाउनलोड कर चुका हूँ। चलिए एप्लीकेशन नेट को बंद कर देता हूँ, ठीक है। ये चीज़ कर देने के बाद आपके फ़ोन में यहाँ पर लॉक स्क्रीन इनेबल का एक ऑप्शन देखने को मिलता है, इसे आप इनेबल कर दीजिएगा, ठीक है। इनेबल करने के लिए आपको कुछ परमिशन देने होते हैं, बेसिकली एक्सेसिबिलिटी सर्विस में जाने होते हैं और डाउनलोड सर्विस का जो होता है इसमें जाने के बाद Android 12 जो है इसे आपको इनेबल कर देना है, ठीक है। चलिए मैं इसे इनेबल कर दिया हूँ। इनेबल कर देने के बाद आपको करना क्या होगा, सिंपली कट कर देना है और इनेबल controlcenter ऑप्शन का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद आपको ओके पर क्लिक कर देना है, ठीक है। ओके पर क्लिक कर देने के बाद Android 12 का जो यहाँ पर दिखाई दे रहा है इसका जो डू नॉट डिस्टर्ब का जो परमिशन होता है उससे आप इनेबल कर दीजिए, ठीक है। इनेबल कर देने के बाद अब आपका काम बन चुका है, ओके पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर कैन मॉडिफाई सिस्टम सेटिंग का भी परमिशन मांग रहा है तो इसे भी इनेबल कर दीजिएगा। इनेबल कर देने के बाद आपके फ़ोन में controlcenter सेट हो चुकी है। जैसे कि अभी आप देख रहे हैं कि Android 12 का जो कंट्रोल पैनल है मेरे फ़ोन में सेट हो चुकी है और बहुत ही आसान तरीका से काम भी कर रही है, किसी भी तरीका का प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलता है, ठीक है।
तो इस तरीके से आप एप्लीकेशन मेथड का भी यूज कर कर आप अपने किसी भी कंपनी के एंड्रॉइड फ़ोन में Android 12 का कंट्रोल पैनल का मजा ले सकते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट में बताना मत भूलिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय।